मैं रोशन तिवारी आप सबों का अपने यूट्यूब चैनल let's easy to learn पे स्वागत करता हूँ। आज हम लोग कक्षा 10 के अभ्यास एक रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण के अभ्यास में जो प्रश्न उत्तर दिया हुआ है उसको देखेंगे। अभ्यास में पहला प्रश्न है, नीचे दी गई अभिक्रिया के संबंध में कौन सा कथन सत, असत्य है? सत्य नहीं है, क्या है? असत्य है। प्रश्न को ध्यान से देखिएगा। दिया हुआ है two B B two P B O solid है, सी सॉलिड है, तो बनता है अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप P B C O three, ठीक है। इसमें देखिएगा, इसमें ए और बी जो है कथन गलत है। ए में है सीसा का अपचयन हो रहा है और बी इसमें दे रहा है कार्बन डाइऑक्साइड अपचयित हो रहा है, ठीक है। सीसा का अपचयन नहीं हो रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड अपचयित नहीं हो रहा है, ठीक है। ये जो क्या है गलत है, ये दोनों सीसा का अपचयन, इसमें ये दो ऑप्शन जो है ये गलत है, ठीक है। चलिए अब दूसरा प्रश्न है, F E two O three का अभिक्रिया जब एल्युमिनियम के साथ करवाया गया तो A L two O three बना और उसके बाद एफ ई इससे मुक्त हो गया। इस अभिक्रिया को कौन सी अभिक्रिया कहेंगे? संयोजन अभिक्रिया, द्विविस्थापन अभिक्रिया, वियोजन अभिक्रिया या विस्थापन अभिक्रिया? तो इस अभिक्रिया को विस्थापन अभिक्रिया कहेंगे, ठीक है। तीसरा प्रश्न है आपका, लोह लोह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने पर क्या होता है? सही उत्तर पर निशान लगाएँ। जब लोहे के चूर्ण चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालिएगा तो क्या होगा? तो देखिए, लोहे के चूर्ण पर जब हम तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालेंगे तो हाइड्रोजन गैस एवं आयरन क्लोराइड बनता है, ठीक है। तो ए नंबर का ऑप्शन सही होगा। आगे है चार नंबर में, संतुलित रासायनिक समीकरण क्या है? रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवश्यक है? तो देखिए, रासायनिक अभिक्रिया जिसमें दो पक्षों के प्रत्येक तत्व के परमाणु संख्या बराबर होते हैं, संतुलित रासायनिक समीकरण कहा जाता है। द्रव्यमान संरक्षण के नियम के अनुसार द्रव्यमान न बनाया जा सकता है और न नष्ट किया जा सकता है, इसीलिए एक रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक का कुल द्रव्यमान उत्पाद के कुल द्रव्यमान के बराबर होना चाहिए, अर्थात प्रत्येक तत्व के परमाणुओं की कुल संख्या दोनों तरफ क्या होनी चाहिए? बराबर होनी चाहिए। इसीलिए रासायनिक समीकरण को संतुलित करना आवश्यक है। इसमें महत्वपूर्ण चीज़ क्या है, कि द्रव्यमान संरक्षण नियम के अनुसार द्रव्यमान को न तो बनाया जाता है न ही इसका उसको नष्ट किया जा सकता है। और जब आप नए अभिक्रिया के दौरान एक नया पदार्थ बनता है, उत्पाद बनता है, तो अभिक्रिया में जो भी उत्पाद बना और जो भाग लिया है उस दोनों तरफ के समीकरण का क्या होना चाहिए, तो परमाणु संख्या क्या होना चाहिए, कुल संख्या जो है वो बराबर होना चाहिए। तो इसीलिए क्या किया जाता है, उसको संतुलित किया जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखिएगा, निम्नलिखित कथनों को रासायनिक समीकरण के रूप में परिवर्तित करें, उन्हें संतुलित करें, ठीक है। तो देखिए पहला क्वेश्चन है ए नंबर का। ए नंबर में है निम्नलिखित नाइट्रोजन हाइड्रोजन गैस से संयोग करके अमोनिया बनाता है। नाइट्रोजन का N2 हो जाएगा, हाइड्रोजन का H2 हो जाएगा और जब यह अभिक्रिया करेगा तो NH3 हो जाएगा, NH3 हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर एन एच क्या हो गया, थ्री हो गया। अब यहाँ पर एच में थ्री लगा दिए तो ये सिक्स हो गया, तो यहाँ पर टू लगा देते हैं तो सिक्स हो गया, यहाँ एन भी टू है तो एन टू हो गया, एच क्या हो गया, सिक्स हो गया, ठीक है। दूसरा देखिए, हाइड्रोजन सल्फाइड गैस का वायु में दहन होने पर जल एवं सल्फाइड ऑक्साइड बनता है, डाइऑक्साइड बनता है, सल्फर डाइऑक्साइड बनता है। हाइड्रोजन सल्फाइड गैस का वायु में दहन होने पर जल एवं सल्फर डाइऑक्साइड बनता है। तो देखिए हाइड्रोजन सल्फाइड का सूत्र होता है एच टू एस। उसके बाद इसका जब वायु के साथ अभिक्रिया कराया गया, दहन कराया गया तो सल्फर डाइऑक्साइड बना, एस ए टू बन, एस ओ टू बना और एच टू ओ जल मुक्त हुआ। इसमें समीकरण को संतुलित कर लेंगे तो देखिए एच टू एस है तो एच टू है, एस है, तो देखिए एच टू यहाँ पर एस ओ टू है, तो देखिए ओ टू है, यहाँ पर ओ टू है, ठीक। तो एच टू है, यहाँ ओ तो थ्री हो गया, तो ओ को सबसे पहले क्या करेंगे, इधर थ्री दे दिए तो सिक्स हो गया, तो यहाँ भी टू दे दिए तो टू टू फोर, यहाँ पर थ्री हो गया, तो ओ कितना हो गया six, two two four two six हो गया। तो इस प्रकार समीकरण क्या हो गया, संतुलित हो गया। ध्यान से देखिएगा इसको, एच कितना है, फोर है, इस तरफ देखिए दोनों तरफ इस एच फोर हो गया। उसके बाद ओ सिक्स है, इधर देखिए ओ कितना है, टू है, यहाँ सामने में जी टू लगा हुआ है तो ये टू हो गया ओ, और ये टू फोर कितना हो गया, सिक्स हो गया ना। इस प्रकार समीकरण का क्या हो गया, संतुलन हो गया, ठीक है। आगे देखिए एलुमिनियम सल्फेट के साथ अभिक्रिया कर बेरे, बेरियम क्लोराइड, एल्यूमिनियम क्लोराइड एवं बेरियम सल्फेट का अवक्षेप देता है, ठीक है। जब एल्यूमिनियम सल्फेट के साथ अभिक्रिया कर बेरिलियम क्लोराइड, एल्यूमिनियम क्लोराइड एवं बेरियम सल्फेट का अवक्षेप प्राप्त होता है। देखिए ये सी नंबर का प्रश्न है। सी नंबर में देखिए, जब barium chloride B A C L two का अभिक्रिया एल्यूमिनियम सल्फेट के साथ A L two S O four के साथ करवाया गया तो aluminium chloride A L C L three बना और बेरियम सल्फेट भी बना बी एस ओ फोर। समीकरण को संतुलित कर लिया गया है। चलिए, पोटेशियम धातु जल के साथ अभिक्रिया करके पोटेशियम डाई पोटेशियम हाइड्रोक्साइड एवं हाइड्रोजन गैस मुक्त करता है। पोटेशियम का के होता है सूत्र, जल के साथ अभिक्रिया की तो एच टू ओ हो गया और पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के ओ एच हो गया और हाइड्रोजन गैस मुक्त हो गया। ठीक है, आगे देखिए, आगे है निम्न रासायनिक समीकरणों को संतुलित कीजिए। जैसा कि यहाँ पर दिया गया है N N O H N O three C A O H two अभिक्रिया के परिणाम परिणाम स्वरूप सी ए एन ओ थ्री और टू हो, हो गया, उसके बाद एच टू ओ जल मुक्त हुआ। तो यहाँ पर दोनों तरफ दो लगा के समीकरण को क्या कर लिया गया, संतुलित कर लिया गया है। उसके बाद एन ए ओ एच है plus H two S O four है तो N A two S O four बना और इधर क्या हो गया, एच टू ओ हो गया। तो दोनों तरफ फिर इसमें भी सेम समय दो लगा के क्या कर लिया गया, समीकरण को संतुलित कर लिया गया है। ब्लू कलर में आप देख रहे होंगे। उसके बाद N A C L A G N O three के साथ अभिक्रिया कराया गया तो N A G C L बना। इधर पर देखिए ए जी सी एल है, ए जी यहाँ पर भी एक है, N H N A N O three तो N A N O three तो एन ए उधर एक है, एन ए ओ थ्री एक है। ये समीकरण जो है संतुलित ही है। देखिए B A C A to और H two S O four, तो इधर देखिए B A S O four और एच सी एल है, तो यहाँ पर देखिए एच एक है, इधर क्या है एच दो है, तो एच को दो कर लिया गया दो से गुना करके, तो सी एल टू, तो देखिए सी एल यहाँ पर एक है, उधर सी एल तो दो तीन है तो दो हो गया, ठीक है, दो और इधर भी एक तीन हो गया, ठीक है। अब देखिए तो दो हो गया। अब उसके बाद दो लगाकर इस समीकरण को क्या कर लिया गया, संतुलित कर लिया गया है, ठीक है। आगे देखिएगा, आगे है निम्न अभिक्रियाओं के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण लिखिए। अभिक्रिया दिया हुआ है, इसके लिए क्या करना है, संतुलित रासायनिक समीकरण लिखना है। जैसे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है, कैल्स कार्बन डाइऑक्साइड बना तो कैल्शियम कार्बोनेट प्लस जल बनेगा। इस दोनों का जब अभिक्रिया करवाइएगा तो उससे क्या बनेगा, जल बनेगा, कैल्शियम कार्बोनेट और जल बनेगा। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का सी ओ एच टू होता है, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया करने पर calcium carbonate C A C O three बना और जल मुक्त होगा एच टू ओ, ठीक है।
उसके बाद जिंक जिंक सिल्वर नाइट्रेट का जब जिंक का सिल्वर नाइट्रेट के साथ अभिक्रिया करना पर जिंक नाइट्रेट और क्या सिल्वर बनेगा, तो जिंक नाइट्रेट का जेड एन होता है, ए जी एन ओ थ्री हो जाएगा सिल्वर नाइट्रेट का, जिंक नाइट्रेट बन जाएगा Z N N O three और सिल्वर अलग हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद समीकरण को संतुलित कर लेंगे। उसके बाद एल्यूमिनियम कॉप का कॉपर सल्फेट के साथ जब अभिक्रिया करवाइएगा तो एल्यूमिनियम क्लोराइड और कॉपर बनेगा। एल्यूमिनियम का ए एल होता है, C U C L three होता है कैल्शियम कॉपर क्लोराइड का, तो एल्यूमिनियम क्लोराइड बनेगा और कॉपर अलग हो जाएगा। उसके बाद बेरियम क्लोराइड का पोटेशियम सल्फेट के साथ जब अभिक्रिया कराया जाएगा तो बेरियम क्लोराइड और पोटेशियम बेरियम सल्फेट और पोटेशियम क्लोराइड बनेगा, तो B A C L two K two S O four हो जाएगा के साथ अभिक्रिया करवाइएगा, बेरियम क्लोराइड का B A C L two हो जाएगा, पोटेशियम सल्फेट का B two S O four हो जाएगा, और जब इसका इसका आप अभिक्रिया की कराइएगा तो बी एस ओ फोर और पोटेशियम क्लोराइड मुक्त हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, आगे आठ नंबर में प्रश्न है, निम्न अभिक्रिया के लिए रासायनिक समीकरण लिखिए और प्रत्येक अभिक्रिया का प्रकार लिखिए, यानी अभिक्रिया किस प्रकार का है, ठीक है। तो देखिए पहला है पोटेशियम ब्रोमेट का बेरियम ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया कराएगा तो पोटेशियम आयोडाइड और बेरियम ब्रोमाइड बना, तो यह द्विविस्थापन अभिक्रिया है। इसमें जो है पोटेशियम ब्रोमाइड और पोटेशियम बेरी बेरियम आयोडाइड बना, पोटेशियम आयोडाइड और पोटेशियम ब्रोमाइड। इस तरह से इसका सूत्र लिख लीजिएगा और इसको संतुलित कर लीजिएगा। स्क्रीन पर आप लोगों को दिख रहा होगा, ठीक। आगे देखिए, आगे है उष्मा क्षेपी एवं उष्मा शोषी अभिक्रिया क्या है, उदाहरण दीजिए। उष्मा क्षेपी अभिक्रिया, जिन अभिक्रिया में उत्पाद के साथ साथ उष्मा का भी उत्सर्जन होता है, उष्मा मुक्त होता है, उन्हें उष्मा क्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। जैसे प्राकृतिक गैस, प्राकृतिक गैस का सी एच फोर होता है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में इसको जब आप जलाइएगा तो C O T, C O two और एच टू ओ जल तो मुक्त होगा ही, साथ ही उष्मा भी मुक्त होगा। यानी कि उष्मा जिसमें मुक्त होगा उसको उष्मा छेपी छेपी कहेंगे, और जिसमें उष्मा का शोषण होगा, उष्मा मुक्त नहीं होगा, उसको क्या कहेंगे, उष्मा शोषी कहेंगे। जिन अभिक्रिया में अभिकारकों को तोड़ने के लिए उष्मा, प्रकाश या विद्युत ऊर्जा की आवश्यकता होती है उन्हें उष्मा शोषी अभिक्रिया कहते हैं। जैसे सिल्वर क्लोराइड का प्रकाश की उपस्थिति में सिल्वर का क्लोरीन में बदलना, ए जे सी एल का सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में जब कीजिएगा तो ए जी सिल्वर और तथा क्लोरीन बदल जाएगा, ठीक है। चलिए, श्वसन को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया क्यों कहते हैं? तो देखिए याद रखिएगा इसको, श्वसन जीवों की कोशिकाओं में ग्लूकोज ऑक्सीजन के साथ क्रिया करता है। देखिए सभी सभी जीवों की कोशिकाओं में ग्लूकोज ऑक्सीजन के साथ क्रिया करता है और इससे क्या मुक्त होता है? ऊर्जा प्रदान होता है। इस विशेष दहन अभिक्रिया का नाम श्वसन है, क्योंकि इस अभिक्रिया में ऊर्जा निकलती है, अतः अभिक्रिया को ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं। ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, न कि ऊष्माशोषी अभिक्रिया, क्योंकि इससे इसमें क्या होता है? ऊर्जा मुक्त होता है, ठीक है। इसलिए इस ऊर्जा श्वसन को क्या कहा गया है? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है? तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, क्योंकि इसमें क्या होता है? ऊर्जा मुक्त होता है। ग्लूकोज का सूत्र सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स होता है। जब इसका जल ऑक्सीजन की उपस्थिति में इस, यह इसका दहन होता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनता है, जल मुक्त होता है और ऊर्जा। आगे देखिए प्रश्न ग्यारह में है, वियोजन अभिक्रिया को संयोजन अभिक्रिया के विपरीत क्यों कहा जा, जाता है? इन अभिक्रिया के लिए समीकरण लिखिए। वियोजन अभिक्रिया और संयोजन अभिक्रिया। देखिए वियोजन अभिक्रिया वह है, है जिसमें एकल अभिकारक टूटकर दो या उससे अधिक उत्पाद बनाते हैं। वियोजन अभिक्रिया में एक अभिकारक जो है टूटकर दो या उससे अधिक उत्पाद बनाएगा, जबकि अभिक्रिया जबकि संयोजन अभिक्रिया में इसके विपरीत होता है, दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक पदार्थ बनाता है। संयोजन मतलब संयोग मतलब जुटना और वियोजन मतलब खंडन होना, अलग होना, ठीक है। चलिए प्रश्न बारह में है, उन वियोजन अभिक्रियाओं के एक एक समीकरण लिखिए जिसमें ऊष्मा, प्रकाश एवं विद्युत के रूप में ऊर्जा प्रदान होती है। वियोजन अभिक्रिया जब दो या दो से अधिक पदार्थ मिलकर एक पदार्थ बनाएगा तो उसको क्या कहेंगे? एक पदार्थ, उसको संयोजन अभिक्रिया कहेंगे। जब एक पदार्थ मिलके दो या दो से अधिक पदार्थ बनाएगा तो उसको क्या कहेंगे? वियोजन अभिक्रिया कहेंगे। संयोजन मतलब जुड़ना, वियोजन मतलब खंडन होना, ठीक है। चलिए देखिए, ऊष्मा द्वारा वियोजन सी ए सी ओ थ्री, इसमें ऊष्मा के कारण जो है सी ए ओ होता है और कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त होता है। प्रकाश द्वारा वियोजन एल्युमिनियम क्लोराइड है, सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में एल्युमिनियम और क्लोराइड क्या हो जाएगा? अलग अलग हो जाएगा, ठीक है। विद्युत द्वारा वियोजन होता है जिसमें कि हाइड्रो एच टू ओ जो है विद्युत द्वारा हो जाएगा तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन जल जल में है, एच टू ओ जल का सूत्र होता है ना। जल में जब आप विद्युत धारा प्रवाहित कीजिएगा तो एच टू और, और ओ टू क्या हो जाएगा? अलग हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे, तेरह नंबर का प्रश्न है, विस्थापन एवं द्विविस्थापन अभिक्रिया में अंतर स्पष्ट करें। इन अभिक्रियाओं के समीकरण लिखिए। विस्थापन अभिक्रिया क्या है क्या है और द्विविस्थापन अभिक्रिया क्या है। इन अभिक्रियाओं में अधिक क्रियाशील तत्व कम क्रियाशील तत्व को यौग को उसके यौगिक से विस्थापित कर देता है। जैसे कि ए नंबर में देख लीजिए, एक यहाँ ए जो है एक क्रियाशील तत्व है, ए वो क्या कर रहा है, बी को खंडित कर रहा है और अधिक क्रियाशील तत्व बी सी जो है उसमें से ए को अपनी ओर, सी को अपनी ओर ले लिया और बी मुक्त हो गया। जैसे कि उदाहरण में यहाँ पर दिया हुआ है जिंक को सिल्वर नाइट्रेट के साथ अभिक्रिया कराया गया तो जिंक नाइट्रेट और सिल्वर अलग हो गया। यहाँ पर जिंक जो है अधिक क्रियाशील तत्व है, ठीक है। आगे देखिए, द्विविस्थापन अभिक्रिया हो जाएगा। इन अभिक्रिया में उत्पाद का निर्माण दो यौगिकों के बीच आयनों के आदान प्रदान से होता है। द्विविस्थापन यानी कि दो या दो से अधिक पदार्थ जो भाग लेते हैं, इसमें आयन आयन का जो होता है आदान प्रदान, जैसे पोटियम, पोटेशियम ब्रोमाइड का हो गया, पोटेशियम आयोडाइड, तो पोटेशियम आयोडाइड बन जाएगा और इधर पोटेशियम ब्रोमाइड बन जाएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद चौदह नंबर का प्रश्न है, चौदह नंबर में है सिल्वर के शोधन में सिल्वर नाइट्रेट के विलयन से सिल्वर प्राप्त करने के लिए कॉपर का धातु विस्थापन विस्थापन किया जाता है। इस प्रक्रिया के लिए अभिक्रिया लिखिए। देखिए, सिल्वर के शोधन में सिल्वर नाइट्रेट के विलयन में सिल्वर प्राप्त करने के लिए कॉपर धातु द्वारा विस्थापित किया जाता है। इस प्रक्रिया को स्पष्ट करना है तो यहाँ पर सूत्र दिया हुआ है, पहले इसको देख लेंगे। कॉपर का होता है सी you, silver nitrate का ए जी एन ओ थ्री होता है, copper nitrate C O C U N O three एक साथ आ जाएगा और सिल्वर क्या हो जाएगा, अलग हो जाएगा, ठीक है। देखिए ऐसा क्यों होता है। अवक्षेपण अभिक्रिया से आप क्या समझते हैं, उदाहरण देकर समझाइए। जिन अभिक्रिया में अविलय अवक्षेप का निर्माण होता है अवक्षेपण अभिक्रिया, यानी अविलय अवक्षेप का जो निर्माण होगा उसको अविलय अवक्षेपण अभिक्रिया कहेंगे। जैसे निम्न अभिक्रिया में बे-, बेरियम सल्फेट के सफ़ेद अविलय अवक्षेप का निर्माण होता है, इसीलिए यह एक अवक्षेपण अभिक्रिया है। जैसे देखिए बेरियम क्लोराइड हो गया B A C L two, potassium sulphate का के टू एस ओ फोर होता है, पहले भी बता चुके हैं, बेरियम सल्फेट इसमें बन जाएगा और पोटेशियम क्लोराइड हो जाएगा, ठीक है। आगे है ऑक्सीजन का योग या ह्रास के आधार पर निम्न पदों की व्याख्या कीजिए, प्रत्येक के लिए दो दो उदाहरण देखिए। उप, उपचयन और अपचयन अभिक्रिया क्या है, इसी पर रिलेटेड इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जहाँ करवा रहे थे वहाँ पर हम ये करवा चुके थे। तो देखिए अपचयन, इसमें ऑक्सीजन की वृद्धि होती है, हाइड्रोजन का ह्रास होता है, लेकिन ऑक्सीजन की ही वृद्धि और ह्रास पर बात करने के लिए बोल रहा है, इसलिए इसमें आप सिर्फ ऑक्सीजन की वृद्धि के बारे में बताइएगा। जैसे C O two, C plus O two हो जाएगा तो सी ओ टू हो जाएगा, सी यू ओ टू हो जाएगा, सी ओ, सी यू ओ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर क्या हो गया, ऑक्सीजन का वृद्धि हो रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अपचयन, इसमें ऑक्सीजन का ह्रास होता है, जैसे सी ओ टू को एच टू के साथ ऊष्मा की उपस्थिति में कीजिएगा तो C O plus H two हो जाएगा, सी ओ, सी यू ओ और एच टू ओ जब इसमें होगा तो सी यू एच टू हो जाएगा। इसमें जो है क्या हो जाएगा, यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड और कॉपर ऑक्साइड का क्या हो रहा है, अपचयन हुआ है, ठीक है। सत्रह नंबर में है, एक भूरे रंग का चमकदार तत्व एक्स को वायु की उपस्थिति में गर्म करने पर वह काले रंग का हो जाता है। इस तत्व एवं उस काले रंग के यौगिक का नाम बताइए। तो तत्व एक्स कॉपर है, उस और उसे काले रंग के यौगिक का नाम कॉपर, काले रंग का जो वो यौगिक है उसका नाम है कॉपर ऑक्साइड। भूरे रंग का चमकदार तत्व कॉपर है, इसको ऑक्सीजन की उपस्थिति में जब जलाइएगा उष्मा से तो काले रंग का तत्व कॉपर ऑक्साइड बन जाएगा, ठीक है। चलिए आगे है, लोहे की वस्तुओं को हम पेंट क्यों करते हैं। देखिए, संक्षारण से बचाने के लिए हम लोहे की वस्तु पर पेंट करते हैं। संक्षारण के कारण लोहे की बनी वस्तुओं का क्षय होता है, उसे इस होने वाले क्षय से बचने के लिए उस पर पेंट किया किया जाता है। पेंट होने के कारण लोहे का वायु से संपर्क नहीं हो पाता और लोहे की वस्तुओं अधिक समय तक सुरक्षित रहती है। संक्षारण से बचाने के लिए हम लोहे की वस्तु पर पेंट करते हैं ताकि इसका वायु से संपर्क न बन पाए, ठीक है। और इसको आपको ध्यान में रखना है। चलिए आगे है, तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित किया जाता है। देखिए, तेल और वसायुक्त खाद्य पदार्थ वायु से क्रिया करके विकृत गंधी हो जाते हैं, यानी खराब हो जाते हैं। नाइट्रोजन सामान्य ताप पर आसानी से अभिक्रिया नहीं करती, इसीलिए तेल तथा वसायुक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित किया जाता है, ठीक है। ध्यान में रखिएगा, तेल या वसा नाइट्रोजन क्या करता है, सामान्य ताप पर आसानी से अभिक्रिया नहीं करता है, इसलिए तेल तथा वसायुक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित किया जाता है।
आगे है संक्षारण और विकृत विकृत गंधिका का वर्णन करना है और एक एक उदाहरण देना। देखिए संक्षारण पहले भी आप पढ़ चुके हैं, जब कोई धातु आर्द्रता अम्ल आदि के संपर्क में आती है जिससे क्रिया करके धातु की ऊपर परत कमजोर हो जाती है, ऊपर का परत जो है कमजोर हो जाता है, इस प्रक्रिया को संक्षारण कहते हैं। जैसे लोहे के ऊपर जंग लगना, चांदी के ऊपर काली परत होना, तांबे के ऊपर हरी परत चढ़ना आदि संक्षारण के उदाहरण हैं। विकृत गंधिका के बारे में भी अभी ऊपर देख चुके हैं। तेल तथा वसायुक्त खाद्य पदार्थ वायु से क्रिया करके विकृत गंधी हो जाते हैं, इस प्रक्रिया को विकृत गंधिका कहते हैं। जैसे चिप्स की थैली में ऑक्सीजन को हटाकर नाइट्रोजन जैसे कम सक्रिय गैस को भरना विकृत गंधिका को रोकने के लिए किया जाता है। ठीक है, तो आज के लिए ये पहले अभ्यास में इतना ही। आ, फिर एक दूसरा वीडियो अभ्यास दो के लिए जो है इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो होगा उसको बना के हम अपलोड कर देंगे। आप हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहें, वीडियो को अंत तक देखने की कोशिश करें, नोट्स तैयार करें, उसको याद करने की कोशिश करें। तो चलिए फिर एक नए वीडियो के साथ मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।